ओम श्री गणेशाय नमः। मित्रों, मैं राघवराम मिश्रा आप लोगों का अपने इस यूट्यूब चैनल पर एक बार पुनः स्वागत करता हूँ। आज हम बात करने वाले हैं मेष राशि के फरवरी 2023 के बारे में। मेष राशि वालों का फरवरी का महीना कैसा जाएगा, इनका आर्थिक स्थिति कैसी रहेगी, इनके भाग दौड़ का क्या परिणाम होगा और इनके व्यापार बिजनेस में क्या लाभ हानि होगा, इसके विषय में हम बात करेंगे। अब चूँकि फरवरी के प्रारंभ में मेष राशि का स्वामी मंगल आपके कंठ वाणी भाव पे बैठा हुआ है, वहाँ अभी महीने के स्टार्ट शुरुआत में मंगल के साथ चंद्रमा बैठा हुआ है। चंद्र मंगल लक्ष्मी योग आपकी कुंडली की शुरुआत हो रही है, इसलिए ये महीना आपको आर्थिक मामले में बहुत अच्छा जाने वाला है। अब जहाँ तक भाई बहन पराक्रम का मामला है, तो चूँकि बुध आपके भाग्य स्थान में बैठ के आपके भाई पराक्रम भाव को देख रहा है, इसलिए जो भी आप इस महीने में भाग दौड़ करेंगे उसका परिणाम आपको बहुत आसान अनुकूल मिलेगा। शुरुआत में ज़रूर थोड़ा काम में लेट लतीफ़ होने का योग है, लेकिन यह है कि आप अपने परिश्रम को बनाए रखिए, आपका ये महीना अच्छा जाने वाला है। माता मित्र मकान का से संबंधित, यानी घर में आप कोई शुभ कार्य करना चाहते हैं तो अवश्य कीजिए। इस दौरान आपके परिवार के बहुत से लोग आपके साथ एकत्रित होंगे, उनके साथ मिलजुल कर कोई धार्मिक कार्य करने का अवसर भी प्राप्त होगा और उससे आपका मन भी बहुत प्रसन्न रहेगा। संतान भाव, अब चूँकि संतान भाव का स्वामी सूर्य आपके दसम घर में चल रहा है, ये वैसे तो 14 फरवरी तक रहेगा, लेकिन 14 फरवरी के बाद ये आपके संतान भाव का स्वामी सूर्य लाभ घर में जा रहा है। लाभ घर में बैठ के वो आपके संतान घर को देखेगा, इसलिए आपके संतान से संबंधित ये महीना बहुत अच्छा जाएगा। आपके संतान अगर किसी परीक्षा आदि में बैठना चाहते हैं, निश्चित बैठे, उनको सफलता अवश्य मिलने का योग बता रहा है। साथ ही साथ आप अगर कोई नया कार्य, नई नया व्यापार आदि शुरू करने का प्लान कर रहे हैं तो आपको ये महीना बहुत उत्साहवर्धक रहेगा।
अब चूँकि मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि 9 फरवरी 2023 को आपको कुछ रुका धन प्राप्त हो सकता है, लेकिन मन थोड़ा बेवजह आशंकित रहेगा, यानी कि आप अज्ञात भय से परेशान रह सकते हैं, लेकिन कोई टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। यह समय आपका दो दिन का है, निकल जाएगा। जीवन साथी व्यापार, अब चूँकि आपके जीवन साथी का स्वामी शुक्र आपके लाभ घर में बैठा है, इसलिए ये महीना आपके लिए बहुत अच्छा उत्साहवर्धक रहेगा। अगर आप व्यापार बिजनेस कर रहे हैं तो आपको मन चाहा परिणाम मिलेगा। साथ ही साथ आपके जीवन साथी का भी इस महीने बहुत अच्छा सहयोग मिलने वाला है। आप उनके साथ जितना प्रेम से रहेंगे, उनकी भावनाओं का, उनकी सलाह का जितना ध्यान देंगे, उतना आपको आगे बढ़ने का अवसर मिल रहा है। रोग शत्रु कर्ज, अब आपका चूँकि एक्सीडेंट दुर्घटना का स्वामी मंगल आपके धन भाव में बैठ के आपके दुर्घटना आदि स्थान को देख रहा है, इसलिए आप विशेषकर 14 फरवरी और 15 फरवरी को लेन देन से बचें। कोई बहुत बड़ा निर्णय लेने से पहले अच्छी तरह सोच विचार कर लें और वाहन चलाते समय बहुत सावधानी रखें। धर्म स्थान, भाग्य स्थान, अब चूँकि आपके भाग्य धर्म स्थान में महीने के शुरुआत में बुध बैठा हुआ है और यहाँ का स्वामी गुरु आपके व्यय भाव में बैठा हुआ है, इसलिए धार्मिक कार्य करने का अवसर आपको मिलेगा। हाँ, यह है कि धन अधिक व्यय होगा, इस बात का आपको थोड़ा ध्यान रखना चाहिए। अधिक धन व्यय करने से बचेंगे तो आपके लिए ये महीना और उत्तम जाने वाला है। दसम घर, पिता पराक्रम स्थान, मान सम्मान। अब चूँकि दसम घर का स्वामी आपके लाभ घर में शनि बैठा हुआ है, इसलिए आप अधिकारियों से अपने जितना मीठा मधुर बातचीत करेंगे उतना आपका कार्य बहुत आसान हो जाएगा। उन लोगों का भी, अधिकारियों का भी आपको सहयोग मिलेगा। आपको विशेषकर अपने माता-पिता का आशीर्वाद लेते रहना चाहिए, जिससे कि आपका जीवन और सुखमय व्यतीत हो। लाभ स्थान का स्वामी लाभ घर में बैठा है शनि, इसलिए कोई पुराना ऋण या रुका हुआ धन आपका वापस मिल सकता है। और अगर कहीं आपने पैसा इन्वेस्ट कर रखा है तो उससे आपको अच्छा लाभ मिलने का योग बता रहा है। व्यय स्थान, यात्रा स्थान, खर्च स्थान, विदेश। अब चूँकि आपके विदेश घर में गुरु बैठा हुआ है, अभी आप कोई दूर की यात्रा करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं। यात्रा आपके लिए लाभदायक होगा। धार्मिक यात्रा विशेषकर आपको करने से आपका मन बहुत प्रसन्न रहेगा।
धन व्यय में थोड़ा आपको मैं बताना फिर चाहता हूँ कि धन खर्च करने का भी अवसर आएगा, लेकिन आप अपने खर्च पर नियंत्रण रखें, जिससे कि ये महीना आपके लिए बहुत सुखपूर्वक व्यतीत हो। तो मित्रों, मैंने आज आप लोगों को मेष राशि के फरवरी महीने का जो फलादेश बताया, मुझे आशा है कि आपको मेरा ये वीडियो ज़रूर पसंद आएगा। अगर मेरा ये वीडियो आपको पसंद आता है, आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप सब्सक्राइब करना मत भूलिए। नमस्कार।